Good morning students. Today we will study chapter number 8 in your geography book and the chapter name is Human Environment Interaction the Tropical and the Subtropical Region. Means जो मनुष्य का जो इन्वायरमेंट है वो मेनली हम दो रीजन में इस टॉपिक में स्टडी करेंगे ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में। चैप्टर की स्टार्टिंग एक स्टोरी से दी हुई है। स्टोरी में रेणुका एक कैरेक्टर का नाम है, जो कि बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है क्योंकि उसके अंकल श्रीकांत आने वाले हैं आज घर पे। और जो उसके अंकल हैं वो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफ़र है। वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफ़र मीन्स जंगलों में घूम घूम कर यात्रा कर कर के जितने भी जंगली जानवर और जितने भी फॉरेस्ट वगैरह रहते हैं वो उनकी पिक्चर्स खींचते हैं। तो डेफिनेटली काफ़ी इंटरेस्टिंग रहता है ऐसे लोगों से मिलना, तो वो भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। तो वो कई सारी पिक्चर्स रेणुका को दिखाते हैं और बताते हैं कि किस तरह से लोग अलग, रेणुका जस्ट क्वेश्चन करती है उनसे कि कितने अलग हैं ये लोग हमसे, तो बोलते हैं कि हाँ डेफिनेटली अलग अलग जगह के हैं, कुछ डेजर्ट्स एरिया के हैं, कोई फ्रोज़न लैंड का है जहाँ पर आइस जमी हुई है, कोई रेन फॉरेस्ट का है। तो डेफिनेटली सभी तरह की पिक्चर्स अलग अलग हैं, लेकिन देखने में शायद सब अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन सभी की जो बेसिक नीड है फूड, क्लॉथ एंड शेल्टर, ये सभी की सेम रहती है। बच्चे भी सेम ही रहेंगे, बोले तुम्हारी तरह बच्चे भी लड़ाई झगड़ा करेंगे फिर समझौता करेंगे। तो चाहे हम कहीं भी रहें लेकिन हम सबकी बेसिक नीड और नेचर सेम ही रहेगा। तो इस चैप्टर में एक स्टोरी के थ्रू बताया गया है कि अब हम स्टडी करेंगे कि कैसे हर जगह का एनवायरनमेंट अलग रहता है, उसका क्लाइमेट अलग रहता है और वो किस तरह से एक इंसान की लाइफ को इफ़ेक्ट करता है, ये सारा हम इसके थ्रू जानेंगे। तो हमारा फर्स्ट टॉपिक लेते हैं life in the Amazon basin. Amazon basin में लाइफ किस तरह से रहती है। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं, इसमें हम यहाँ से आपको मैप के थ्रू मैं स्टडी करवाती हूँ। ये अमेजन बेसिन का मैप दिया हुआ है, ठीक है। अमेजन बेसिन जो है हमारा वो इक्वेटर जीरो पर आता है, तो जीरो के ten point up and ten point down वाला एरिया हमारा अमेजन बेसिन में आता है। ये जीरो इक्वेटर है, है ना। तो ये वाला जो एरिया है वो अमेजन बेसिन में आता है, ठीक है। क्लियर है, ये देखने से दिख गया है। अमेजन, यहाँ पर एक रिवर फ्लो करती है, उसका नाम है अमेजन रिवर। क्लियर दिखाई दे रही है आपको? अगर आप इसे ब्रॉड करेंगे अपनी बुक में देखेंगे तो क्लियर दिखाई देगी। तो ये वाला आ, सबसे पहले ये सिचुएशन देख लीजिए कि ये कहाँ है, इक्वेटर है। इक्वेटर से टेन डिग्री नॉर्थ नॉर्थ और टेन डिग्री साउथ वाला जो एरिया है, हम इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में अब बात कर रहे हैं। क्लियर? तो अब हम इसकी स्टडी करना स्टार्ट करते हैं। तो जो अभी मैंने आपको बताया टेन डिग्री साउथ और टेन डिग्री नॉर्थ में है, तो ये वाला जो एरिया कहलाता है ये इक्वेटोरियल रीजन कहलाता है सबसे पहले तो, और यहाँ पर अमेजन रिवर फ्लो करती है। क्लियर? और यहाँ माउंटेन से गिरती हुई वो कहाँ मिलती है एंड में? अंटार्कटिका ओशन में जाकर ईस्ट में मिल जाती है। तो अमेजन रिवर कहाँ मिलती है एंड में? अंटार्कटिका ओशन में। तो जहाँ पर आ, आ, मतलब कोई भी ऐसा प्लेस जहाँ पर एक नदी मतलब एंड होता है उसका, तो उसे रिवर माउथ कहा जाता है। मतलब जिस स्थान पर कोई नदी किसी अन्य वाटर बॉडीज़ में मिल जाती है ना, तो उसे रिवर माउथ कहते हैं। हिंदी में इसे मुहाना भी कहते हैं। और जो हमारी अमेजन बेस अमेजन रिवर है ना, इसमें आपने देखा था उसमें काफ़ी सारी, जैसे अमेजन रिवर ये बह रही है, तो अब इसके आसपास की बहुत सारी नदियाँ इसमें आकर मिल रही है। इस तरह की जो नदी होती हैं जो मिलती हैं तो उन्हें हम ट्रिब्यूटरीज़ कहते हैं। तो अमेजन रिवर में भी काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज़ आकर मिल रही हैं, और जो कि कई पार्ट्स है जैसे ब्राज़ील, पेरू है ना, बोलिविया, इक्वाडोर, कोलंबिया, यहाँ से सबसे छोटी छोटी भागों से जो नदियाँ आके वो कहाँ मिल जाती हैं? अमेजन बेसिन में मिल जाती है। इस मैप में आपको ये क्लियर दिखाया गया है। ये देखिए, ये सारे एरिया से मिलकर कहाँ आ रही है नदी, छोटी छोटी नदियाँ मिलकर ये हमारे अमेजन बेसिन में मिल रही है। क्लियर? तो हमने अमेजन बेसिन बेसिन की लोकेशन देखी है इसमें, और किस तरह से इसमें कई सारी नदियाँ आकर मिल जाती है। अब हम क्लाइमेट डिस्कस करते हैं कि वहाँ का क्लाइमेट कैसा होगा। अब क्लाइमेट की अगर हम बात करें तो इक्वेटर के आसपास कैसा क्लाइमेट रहता है, इक्वेटर कैसा रहता है, सबसे ज़्यादा हॉट एरिया अगर रहता है तो इक्वेटर पर रहता है। तो ये कहाँ है अमेजन बेसिन? इक्वेटर के आसपास के एरिया में है। तो यहाँ पर हॉट तो होगा ही सही, लेकिन वीट क्लाइमेट भी होगा, नम भी होगा। क्यों नम होगा? क्योंकि गर्मी ज़्यादा होती है तो यहाँ क्या होता है, ईयरली मतलब साल भर बारिश होती है। साल भर बारिश होने के कारण यहाँ पर गर्मी भी बहुत होती है और मतलब क्लाइमेट कैसा होगा, हॉट एंड वेट क्लाइमेट होगा, है ना। आ, और ये वो डे एंड नाइट मतलब दिन और रात ऑलमोस्ट इसमें हॉट और ह्यूमिड हो रहते हैं, गर्म भी रहते हैं और ह्यूमिडिटी भी बहुत रहती है। ह्यूमिडिटी आप कब फील करते हैं? जब बारिश में जून के टाइम पर आप देखते हैं काफ़ी गर्मी भी होती है और बारिश आती रहती है, तो हम कैसा फील करते हैं? स्टिकी फील करते हैं, बड़ी बॉडी चिपचिपाहट सी लगती है हमें बॉडी पर। तो इस तरह का क्लाइमेट अमेजन बेसिन के आसपास के एरिया में मिलता है। और जो टेम्परेचर है डे में तो बहुत ज़्यादा हाई होता है और ह्यूमिडिटी भी बहुत ज़्यादा रहती है दिन में। कंपेयर अगर हम नाइट से कंपेयर करें तो वहाँ टेम्परेचर थोड़ा सा लाइटली डाउन होगा, लेकिन ह्यूमिडिटी फिर भी सेम ही रहेगी। तो ये यहाँ का क्लाइमेट रहता है। क्लियर?
तो अब हम इसके बाद टॉपिक इसके बाद देखते हैं रेन फॉरेस्ट। अब अगर हम रेन फॉरेस्ट की बात करें तो रेन फॉरेस्ट क्या रहता है कि यहाँ पर हैवी रेन रहती है ना। हैवी रेन वाला रीज़न है, मैंने पहले ही बताया कि इक्वेटर के आसपास है तो गर्म और रेन बहुत रहती है, मतलब पर डे यहाँ पर रेन होती है, बारिश होती है। तो इसके कारण होता कैसा है, यहाँ का फॉरेस्ट थिक रहेगा क्योंकि इसे बारिश काफ़ी मिलती है तो बहुत घना फॉरेस्ट रहता है और इतना थिक और इतना डेंस होता है कि रूफ क्रिएचर बाय लीव्स, मतलब जितने भी ऊपर इतनी पत्तियों के कारण और जो ब्रांचेस है इनके कारण छत सी बन जाती है, एक रूफ, एक रूफ सी बन जाती है, एक छत बन जाती है और उसके कारण क्या होता है, सनलाइट जो है वो ग्राउंड तक पहुँच ही नहीं पाती। इतना थिक होता है कि ऊपर से ब्रांचेस और लीव्स से इतना कवर हो जाता है कि नीचे जो ज़मीन होती है, लैंड एरिया होता है, वहाँ पर सनलाइट पहुँच ही नहीं पाती। अब जब सनलाइट नहीं पहुँचती तो वहाँ कैसा रहेगा, डार्क एंड डम्प, मतलब ये कैसा एरिया रहेगा, जो ज़मीन रहेगी यहाँ की वहाँ पर काफ़ी अंधेरा सा मिलेगा और डंप, डंप माने एक नमी रहती है उस ज़मीन पर। क्यों? क्योंकि वहाँ पर सनलाइट नहीं मिल रही तो पानी सूखता ही नहीं। बारिश ज़्यादा हो रही है, सनलाइट नहीं मिल रही तो पानी वहाँ पर नीचे ज़मीन में सूखता ही नहीं है। इस कारण से ओनली वेजिटेशन यहाँ पर ग्रो होता है, है ना। रीजन समझ में आया ना कि रेन ज़्यादा हो रही है, रेन ज़्यादा होने के कारण पेड़ों की पत्तियाँ और ब्रांचेस हमेशा ग्रीन रहती है और वो एक छत टाइप का बना लेती है, नीचे सनलाइट नहीं आती, सनलाइट नहीं आने के कारण यहाँ पर डार्क रहता है, अंधेरा रहता है और पानी सूख नहीं पाता, इसलिए हमेशा नीचे एक नमी बनी रहती है। क्लियर? तो अब यहाँ पर अगर हम देखें तो प्लांट ऑर्चिड है, ऑर्चिड के अलावा ब्रोमिलाइड हो गया, ब्रोमिलाइड इस तरह के प्लांट जो कि पैरासाइट्स होते हैं वो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो फ्यूना, फ्यूना मीन्स एनिमल्स किस तरह से रहते हैं, तो काफ़ी रिच है ये इस मामले में, एनिमल्स के मामले में, कि यहाँ पर ह्यूमन बर्ड्स हैं, है ना, टोकन्स हैं, टूकन्स हैं, बर्ड्स हैं, पैराडाइज ये है। तो ये इतनी जो भी बर्ड है काफ़ी कलरफुल बर्ड है और जिनकी क्या होती है कि बड़ी चोंच वाले जो होते हैं ना, जैसा कि भारत में दिखाई देते हैं, वैसे तो नहीं दिखते लेकिन उनसे डिफरेंट काफ़ी अच्छे अच्छे हमें यहाँ पर बर्ड्स देखने को मिलते हैं। इसके कारण पूरे फॉरेस्ट में साउंड आता रहता है बर्ड्स का। अब एनिमल, एनिमल में भी काफ़ी रिच है ये एरिया, एनिमल के मामले में भी, कि एनिमल लाइक मंकी है ना, स्लोथ, एंट ईटिंग है ना, तो एंट को खाने वाले टैपिर भी यहाँ पर मिल जाते हैं। इसके अलावा रेप्टाइल में अगर देखें तो सांप, जितने भी हमारे स्नैक्स हैं, रेप्टाइल हैं, क्रोकोडाइल हैं, एनाकोंडा।
और बोआ आदि ये जो एनिमल्स हैं यहाँ पर हमें इजीली अवेलेबल होते हैं, अच्छे तरह से देखने को मिलते हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर देखने मिलते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पर फ़िश मिलती है जो कि मांस को खाती है, मतलब दूसरे मछलियों को खाती है। इसका नाम है पिरान्या, मतलब इस स्पेशल जाति की जो फ़िश होती है वो हमें अमेज़न नदी में देखने को मिलती है। तो मतलब इस प्रकार से अगर देखें तो बहुत सारी डाइवर्सिटी हमें यहाँ पर अमेज़न बेसिन के आसपास हमें देखने को मिलती है। तो ये एक तरह से रिच है डाइवर्सिटी के मामले में। अब हम अब हम देखते हैं people of the rain forest, means rain forest के लोग कैसे होते हैं, वहाँ के लोगों की क्या स्पेशलिटी होती है। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर जो है वो स्मॉल एरिया को क्लीन किया और वहाँ पर उन्होंने फूड के लिए वहाँ पर ग्रो करना स्टार्ट किया। मतलब बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट एरिया है ना, तो छोटे-छोटे से वृक्षों को, ट्रीज़ को क्लीन करके अपने लिए भोजन पैदा करने के लिए क्या करते हैं, पहले क्लीन कर लेंगे फॉरेस्ट को और उस जगह क्रॉप्स ग्रो करेंगे, फसल उगाएँगे। यहाँ के पुरुष जो रहते हैं, मेन जो रहते हैं, मेनली हंटिंग करते हैं या फिर मछली पकड़ते हैं, नदी में मछली पकड़ने जाते हैं। जबकि जितनी भी वुमेन हैं, वुमेन जो हैं क्या करती हैं, जितनी भी क्रॉप ग्रो हो रही है उनका टेक केयर करती है, उनकी देखभाल करती है। और मेनली जो फूड है वो है, मेनली जो यहाँ का फूड है उसमें देखते हैं टोपिकाना, पाइनएप्पल और स्वीट पोटैटो यहाँ पर मेनली उगाते हैं। क्योंकि अब क्या होता है, यहाँ पर मछली मिलना और न मिलना अनिश्चित सा होता है, अनसर्टेन सा होता है। तो फैमिली को पोषण मतलब खाना देने के लिए जो वुमेन होती है वो मेनली क्या करती है, अपनी उगाई हुई वेजिटेबल पर ही डिपेंडेंट रहती है, ठीक है। और जो यहाँ पर स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर का इस पैटर्न से वो क्या करते हैं, क्रॉप ग्रो करते हैं। और जो यहाँ का मेन खाना है उसे मेन खाने को मेनियोक कहा जाता है। मेनियोक जिसे कि कसावा, सेकंड नाम है उसका, कसावा भी कहते हैं। कसावा एक अंडरग्राउंड होता है, जैसे हमारे यहाँ पर आलू बोए जाते हैं ना, आलू कैसे होते हैं, ज़मीन के अंदर उगते हैं, वैसे ही कसावा होता है जो कि ज़मीन के अंदर से उगता है। ये यहाँ का मेन फूड है। और मैं यहाँ के लोग क्वीन एंट और उसके एग सेक भी खाते हैं। इसके अलावा कई क्रॉप जैसे कॉफ़ी, मैस, कोको ये यहाँ पर भी उगाई जाती है, ये चीज़ें भी यहाँ पर उगाई जाती है। अब यहाँ पर रेन फॉरेस्ट है तो इसके कारण हमें बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ के फॉरेस्ट से हमें लकड़ी मिलती है, है ना। घरों में जल, घरों के लिए हमें लकड़ी बहुत मिलती है। और जो यहाँ की फैमिलीज़ हैं वो एक जैसे बी हाइव्स नहीं रहता, मधुमक्खी का छत्ता नहीं रहता, उस आकार के छप्पर वाले घरों में रहते हैं। छोटे लोग तो छप्पर आकार के घरों में रहते हैं और जो कुछ लोग हैं वो मलोका जिसे कहते हैं, इस तरह के एक बड़े अपार्टमेंट वाला, मलोका मीन्स एक बड़ा अपार्टमेंट वाला घर रहते हैं, उसमें रहते हैं। तो मतलब दो तरह के लोग का इसमें दो तरह के हाउसेस का बताया गया है। फर्स्ट तो बी हाइव्स, मधुमक्खी के छत्ते जैसा घर जो कि छप्पर बना के लेते हैं लोग, और दूसरा है मलोका। मलोका मतलब उनकी जो छतें रहती हैं, रूफ ऐसी प्लेन न रह के कैसी होगी, स्लंटिंग रहेगी, क्योंकि पानी बहुत होता है तो पानी बह के नीचे निकल जाए, तो इसे मलोका आकार का वो घर कहते हैं, जिसकी रूफ क्या होती है, स्लंटिंग होती है। अब क्या हुआ, धीरे धीरे लोगों का भी अमेजन बेसिन में जो लोग रह रहे हैं वहाँ के लोगों में भी चेंज आ रहा है। पुराने समय में फॉरेस्ट में, फॉरेस्ट के अंदर जाने का सिर्फ हमारे पास एक रिवर ही जरिया थी कि रिवर के जो रिवर बह रही है उसके अंदर से, उसके थ्रू ही हम फॉरेस्ट में पहुँच सकते थे। लेकिन 1970 में क्या हुआ, ट्रांस अमेजन हाईवे बनाया गया, ठीक है, जिसके कारण फॉरेस्ट के सभी सेक्शन में इजीली पहुंचना संभव हो गया। इसके अलावा जितने भी हेलीकॉप्टर है, एयरक्राफ्ट है, उनका भी उपयोग किया जाने लगा। अब ये सब यूज़ करने से, यूज़ करने के कारण क्या हुआ है कि जो पॉपुलेशन थी जो कि वहाँ अंदर रहती थी पॉपुलेशन, है ना, जो कि अंदर रहती थी, उनको निकाल कर बाहर ला दिया गया और वहाँ पर भी अब वो उनकी जो पुराने पैटर्न है उसको, उस तरीकों को यूज़ करके वो कर रहे हैं। मतलब जो जंगलों में रहने वाले लोग थे वो कहाँ शिफ्ट हो गए अब, डेफिनेटली ये सब कंस्ट्रक्शन होगा तो वो बाहर आ गए हैं। अब देखो, इस जो हमारा डेवलपमेंट एक्टिविटी होती है उससे ग्रेजुअली किस तरह से हमारे नुकसान होता है उसको इस डायग्राम के थ्रू बहुत अच्छे से समझाया गया है। ये देखिए डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है, है ना। तो पहले हमारे पास ऐसे जंगल वाले एरिया थे, धीरे धीरे हमने रहने के लिए या खेती बाड़ी करने के लिए हमने उस एरिया को क्लीन कर दिया, है ना। हम यहाँ पर सेट हो गए, हमने वो पूरा प्लेन एरिया कर दिया। तो दिख रहा है कि हमने जंगलों को क्या करना शुरू कर दिया, काटना शुरू कर दिया। अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, वो जंगल एंड में क्या हो जाता है कि जंगल इतना सा ही बचता है और बाकी सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती है। तो ग्रीनरी पूरी ख़त्म हो रही है, है ना। और हमारे पास जब फॉरेस्ट भी नहीं मिल रहा तो फॉरेस्ट में मिलने वाले जितने भी एनिमल्स हैं, जितने भी फोना और फूना है, सब धीरे धीरे क्या हो रहा है, ख़त्म हो रही है। और हमें सोचना चाहिए, ये एक बहुत अच्छा डायग्राम बताया है जो कि बताता है कि हम जितना जितना डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं वैसे वैसे फॉरेस्ट किस क्वांटिटी में कम हो रहे हैं और कितना नुकसान हम नेचर का कर रहे हैं। तो इस टॉपिक में अभी हम इतना ही पढ़ेंगे। इस लेसन में जो नेक्स्ट टॉपिक है गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन और ये सब हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे स्टूडेंट। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।